पूत के पाउं पालने में ही नजर आने लगते हैं इन उपचारित बीजों को देखकर ऐसा लग रहा है कि इस बार अरहर की फसल जबरदस्त होने वाली है और ये बीज रोपाई के लिए बिलकुल तयार है इससे पहले कि दीदी आज ही इन्हें खेत में लगाएं आएए देखते हैं कि रहर की खेती में हमें किन-किन चर्णों से होकर गुजरना पड़ता है खेत की तयारी बीज का चुनाव एवं उपचार बीज की रोपाई कपोलों की तुडाई उक्ठा या पौधा सूखने की बीमारी से बचाओ फल्चे दक कीडे से बचाओ फसल की तुडाई एवं भंडार रहर के बीजों की रोपाई से पहले आएए देखते हैं कि दीदी को पिछले वीडियो रहर के बीजों का चुनाव एवं उपचार से कितनी बाते याद हैं इस बार बीज को दस घंटे के लिए पानी में भिंगो कर रख दियें फिर उसको बीजमरित से उपचारित कियें इसके बाद राजयोबियम से बीज को उपचार कियें इससे पहले हम लोग ऐसा नहीं करते थे फिर उसको 24 घंटे के लिए बीज को सुत्ती कपड़े में बांद कर रख दियें थे ताकि उसमें अंकुर आ जाएं ये दीदी इस बार रहर की लहलाहाती फसल देखकर ही मानेंगी और बिल्कुल यही जजबा होना भी चाहिए आज हम देखेंगे कि दीदी रहर के बीजों को कैसे खेत में लगाती है लेकिन आपको पता है कि रहर के बीजों को खेत में लगाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है? नहीं न? आईए देखते हैं देखिए रहर को लगाने के दो तरीके हैं उसको मेड के उपर एक-एक मीटर दूरी के उपर एक-एक फोरा गड़ा कर उसमें लगा दें ध्यान रहें कि प्लास्टिक उस पौधे से जरूर निकाल दें और लगाने के बाद उसमें चारो तरव हलके मिट्टी डालके हलके हाथों से दबा दें यहाँ वीडियो रोक कर चर्चा करें मेड पर बीज बुवाई के लिए कितनी दूर पर गड़ा बनाना है और उस गड़े के बगल में मेड के नीचे एक और गड़ा क्यों बनाते हैं बिल्कुल यही सही तरीका है रहर के बीजों को खेतों में लगाने का लेकिन एक और बहुत जरूरी बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ और वह है रहर के बीजों को खेतों में लगाने से पहले खाद प्रबंधन जरूर करना चाहिए अब आप सोच रहे होंगे यह खाद प्रबंधन क्या बला है आईए देखते हैं देज यह गोइठा रखे हैं बीज लगाने बड़ क्या लिटी खिलाएगा देजेदी लिटी तो साम में खिलाएंगे लेकिन यह गोइठा साधारन गोइठा नहीं है यह तो गंजीवा मेरित गोइठा है यह क्या होता है देजी? इसके बारे में मैं बिस्तार से तुम्हें बाद में बताऊंगी और इसका मैं एक तुम्हें वीडियो भी दिखाऊंगी कि ये कैसे बनाये जाता है अभी बस इतना समझ लो कि ये घरेलू समागिरी से मिलाकर बनाये जाता है ठीक है दीदी चलो पाले बीज लगाने के लिए एक मीटर की दोरी पर एक फोड़ा गड़ा बनाते हैं ये गड़े में क्यों दीदी? इसलिए दीदी बशाद के समय में उस गड़े में पानी जमा रहे और उस पोधे को अधिक दिन तक नमी मिलती रहे गड़े में ही बीज लगाना है ना दीदी? हाँ दीदी हर गड़े में एका गोइठा चूर चूर करके डालेंगे साथी साथ ट्रै को डर्मा मिला हुआ गोबर की खाद हर गड़े में 200 ग्राम डालेंगे इसके बाद ही हम बीज लगाएंगे 200 ग्राम, लगभग क्या एक अंजूरी हो गही ना दीदी? हाँ हाँ, एक अंजूरी ही, चलो पाले गड़ा बनाते हैं, और इन दोनों को डालते हैं ठीक है दीदी? चलिए डालते हैं चलो दादा को बोलाते हैं, गड़ा बनानी केन यहां वीडियो रोक कर चर्चा करें बीज लगाने से पहले हमें कौन-कौन सी खाद एवं उसकी कितनी मात्रा गड़े में डालनी चाहिए चलिए दिदी अब हम इसमें बीज लगा देते दिदी हर गड़े में दो दो बीजी डलनी है ना हाँ दिदी दो बीजी रोपना है दिदी दो मेड के बीच में खाली जगा है ओ क्या खाली रहेगा क्या नहीं नहीं बिल्कुल खाली नहीं रखना है इसमें आप मकय बिदाम या उरद लगा सकते ठीक है देदी फिर इसमें माके डालेंगे ठीक है तुम जो चाहो चलो दादा खो बुलाते हैं यहां वीडियो रोक कर चर्चा करें बीज लगाते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कहते हैं ना कि खूबशूरती इंसान के आँखों में होती है और मेरी आँखे ये बता रही है कि दीदियों ने इस बार रहर के बीजों को खेतों में बड़े ही खूबसूरत तरीके से लगाया है मुझे पक्का यकीन है कि इस बार रहर की फसल जवरदस्थ होने वाली है अब मैं आपको रहर के एक विशेश गुन के बारे में बताता हूँ रहर के कोमल पत्तों को पीस कर घाव या जखमों पर लगाने से घाव जल्दी सूखते हैं और घाव पकता भी नहीं है अब अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रहर के कपोलों की तुड़ाई कैसे करते हैं आए देखते हैं इसकी एक जलक बीज या पौध की रोपाई में समझोता न करने वाले बिंदू रोपाई के लिए उपचारित एवं अंकूरित बीजों अत्वात तयार किये गए पौधों का ही प्रयोग करें मेड़ पर एक मीटर के अंतराल पर बीज बोने के लिए घठा बना लें तथा हर गढ़े की मिट्टी में 200 ग्राम ट्राइकोडर्मा से जमाई हुई गोबर की खाद मिला दें तथा घन जीवाम्रित का एक गोईठा डालें हर गढ़े में दो-दो बीजों की बुआई लगभग दो इंच की गहराई पर करें पौध रोपन के लिए स्वस्थ पौधों का चैयन करें मेड के नीचे बीज लगाने वाली जगह के समाना अंतर एक-एक मीटर के अंतराल में एक-एक फावडा गढ़ा बनाए झाल